तो इस वीडियो में Unboxing करने वाले इस Galaxy M34 5G Midnight Blue six G B RAM one twenty eight G B variant. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे हमने जो है ये ब्लू मिडनाइट कलर लिया है, जिसकी प्राइसिंग अभी अमेजॉन पे है एटीन ट्रिपल नाइन, मतलब नाइनटीन थाउजेंड में आपको ये फोन आएगा। यहाँ पे तीन कलर देखने मिलते हैं, एक जो है Midnight Blue जो है, दूसरा जो है प्रिज्म सिल्वर है, और जो तीसरा जो है यहाँ पे वाटरफॉल ब्लू देखने मिलता है। तो ये दो कलर ही बेटर लगते हैं, यहाँ पे ब्लैक जो अभी तक देखने नहीं मिल रहा है। तो six one twenty eight nineteen thousand का यहाँ पे आपको देखने मिलता है। अगर आपको स्पेक्स दिखा दूँ मैं यहाँ पे शॉर्ट में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, इमीडिएटली मैं आपको सारे स्पेक्स दिखा देता हूँ। तो ये सारे इसके स्पेक्स है। बस यहाँ पे रैम हमारी रहेगी सिक्स जी बी और स्टोरेज वन ट्वेंटी एट है। तो यहाँ पे जो सुपर एमोलेड वन ट्वेंटी एट्स का आपको डिस्प्ले वगैरह देखने मिलता है। यहाँ पे प्रोसेसर है ट्वेल्व एटी एक्सोनियस को मिलेगा आपको, फाइव नैनोमीटर बेस इसकी जो टेक्नोलॉजी है। U F S two point two के साथ जो यहाँ पे आपको स्टोरेज देखने मिलता है। यहाँ पे कैमरा स्पेक्स आप देख सकते हो। यहाँ पे आप जो इसके सेंसर वगैरह देख सकते हो, यहाँ पे आपको साइड माउंटेड फिंगर फिंगरप्रिंट जो स्कैनर देखने मिलता है, एक्सेलरोमीटर है, जायरोस्कोप है, कंपास है। और यहाँ पे बैटरी जो इसका यूएसपी है six thousand M H battery मिलती है with wired twenty five watt fast charging support यहाँ पे देखने मिल जाता है। चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। तो ये अमेजॉन की पैकेजिंग इस तरह देख सकते हो, और बॉक्स आपको इतना सही देखने मिलता है कि इसके अंदर आपको चार्जर देखने नहीं मिलता है। तो यहाँ से हम जो इससे फाड़ देते हैं, क्योंकि हमारा जो ये पेपर दिया अमेजॉन ने। तो ये रहा हमारा फ़ोन, यहाँ पे फ़ोन का बॉक्स जो आपको देखने मिलेगा galaxy M34 5G। और यहाँ पे सील दिया गया है सैमसंग का, जो कि अच्छी बात है। तो आपको पता चलेगा कि फ़ोन जो है पहले ओपन किया नहीं किया है। तो यहाँ पे दोनों तरफ जो सील आपको जो है देखने मिल जाता है। और यहाँ पे जो आप देख सकते हो बॉक्स के अंदर आपको नेट कंटेंट क्या क्या मिलते हैं। वन यूनिट फ़ोन मिलता है, साथ ही में जो यहाँ पे वायर्ड केबल के बारे में इन्होंने बताया हुआ है, और मैनुअल एक मिलेगा, इजेक्शन पिन एक मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको जो बॉक्स के अंदर मिलेगी। मैक्सिमम रिटेल प्राइसिंग यहाँ पे जो है अराउंड twenty four thousand five hundred बताई हुई है। यहाँ पे कुछ हाईलाइट स्पेक्स दिए गए हैं, one twenty eight super AMOLED display, fifty megapixel O S camera, six thousand M H battery. और यहाँ पे कुछ स्पेक्स आप देख सकते हो। साथ ही में यहाँ पे मैन्युफैक्चर्ड बाय, इसकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में हुई तो मेड इन इंडिया फ़ोन है, मेक इन इंडिया के अंदर यहाँ पे जो इसे इंडिया में, और मंथ जो है जुलाई में जो इसे मैन्युफैक्चर्ड किया गया है इंडिया में। और यहाँ पे जो आपको एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें देखने मिलेगी, सपोर्ट वगैरह, नंबर वगैरह, मेल आईडी। तो चलिए अब जो इसे ओपन कर लेते हैं, सिक्योर्ड बाय नॉक्स। तो यहाँ पे आपको जो है नॉक्स इसके अंदर देखने मिल जाएगा। यहाँ पे जो है make in India, made in India जो आप देख सकते हो लोगो दिया गया है। तो करते इसके सील को कट यहाँ से, और यहाँ पे फ़ोन निकालते बाहर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे तो फ़ोन आपको देखने मिल जाएगा। और इसी के साथ जो है यहाँ पे आपको सिम इजेक्टर टूल जो है देखने मिल जाएगा। और साथ ही में इसके अंदर आपको ये चार्जिंग केबल देखने मिलेगी, type C to type C आपको जो यहाँ पे देखने मिलती है। तो जो टाइप सी वाला चार्जर आता है सैमसंग का, वो आपको जो यहाँ पे परचेस करना पड़ेगा। और यहाँ पे और भी कुछ चीज़ें हैं।
ये आप देख सकते हो यूज़र गाइड वगैरह है। यहाँ पे सार वैल्यूज़ दी गई है और यहाँ पे ड्यूअल सिम के बारे में यहाँ पे जो है बताया गया है। तो ये सर इसके जो है इंफॉर्मेशन है फ़ोन के बारे में, आप सारी चीज़ें जो है पॉज करके पढ़ सकते हो। यहाँ पे है हमारा फ़ोन, तो फ़ोन को निकाल लेते हैं। और बॉक्स में कुछ भी देखने नहीं मिलता है। चार्जर वगैरह आपको जो अलग से लेना होगा या फिर आपका जो है पहला वाला चार्जर यूज़ करना होगा, बस वहाँ पे आपको टाइप सी जो है कनेक्टर होना चाहिए। तो चलिए अब जो इससे निकालते हैं। तो ये आप देख सकते हो इसका बैक पैनल जो प्लास्टिक से बना हुआ है, इस तरह से जो आपको देखने मिलता है। शाइनी प्लास्टिक है एकदम। और इमीडिएटली जो इसके ऊपर फिंगरप्रिंट आना शुरू हो जाता है, देख सकते हो आप यहाँ पे थोड़े से फिंगर लगाना शुरू किया तो फिंगरप्रिंट आ जाते हैं। और यहाँ पे फ्रंट में जो है ये आपको ग्लास देखने मिलता है, गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन देखने मिलेगा। फ़ोन को जो है मैं ऑन करता हूँ, पहला बूटअप कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो यहाँ पे फ़ोन ऑन हो जाएगा। तो तब तक मैं आपको जो है फ़ोन का ओवरव्यू देता हूँ। तो जो फ्रंट फेसिंग है ये वाला, जो वाटर ड्रॉप नॉच के अंदर आपको जो है थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा देखने मिलेगा। यहाँ पे जो आपको ये ईयर पीस देखने मिलता है। यहाँ पे side mounted fingerprint cum power button देखने मिलेगा। ये जो है वॉल्यूम रॉकर्स है इसके। और यहाँ पे नीचे की साइड में जो आपको ये बॉटम फायरिंग स्पीकर है और टाइप सी पोर्ट है जो जेन 2.0 है, 3.1 या फिर 3.0 नहीं है। यहाँ पे माइक्रोफोन है। यहाँ पे आपको 3.5 पॉइंट फाइव एम एम जैक जो है देखने मिलता है, जो कि अच्छी बात है। ये साइड में जो आपको यहाँ पे सिम इजेक्टर जो है देखने मिलता है, तो इससे जो है सिम ट्रे, सॉरी, तो सिम ट्रे को निकाल के जो हम देखते हैं इसमें ड्यूअल सिम है या कैसे है। और ऊपर की तरफ आपको सेकेंडरी जो है माइक्रोफोन जो आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है। बैक की अगर बात करें तो यहाँ पे प्लास्टिक का पैनल है, यहाँ पे सैमसंग की ब्रांडिंग है। यहाँ पे जो है सिंगल एलईडी फ्लैश है, यहाँ पे 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है। अल्ट्रा वाइड जो 8 मेगापिक्सल है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा जो यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है। तो चलिए पहले जो हम इसका सिम चेक कर लेते हैं, सिम माइक्रो एसडी कैसा सपोर्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यही जो है वेलकम स्क्रीन है फ़ोन की। तो सबसे पहले जो है हम यहाँ पे आ, सिम देख लेते हैं। यहाँ पे हमें ड्यूअल सिम मिलता है या फिर सिंगल सिम है या फिर ड्यूअल स्टैंड बाय है। तो प्रोबेबली जो है ये ड्यूअल स्टैंड बाय आपको जो यहाँ पे देखने मिलेगा।
To enable accessibility mode, continue holding the screen with two fingers until you hear a beep.
तो यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी मोड जो ऑन हो गया, इसलिए ये चीज़ें जो यहाँ पे वॉइस कमांड आ रही है। सिम वन और यहाँ पे SIM two and micro S D जो है ऐसे सपोर्ट है। तो ड्यूअल सिम यहाँ पे आपको देखने मिलता है और single SIM single memory card भी जो आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो एक्सेसिबिलिटी मोड को जो है मैं पहले ओके, एक्सेसिबिलिटी यहाँ पे नहीं है। तो इसे जो है शुरुआत करते हैं हम, इसे जो है शुरू करना। यहाँ पे जो है लाइसेंस एग्रीमेंट वगैरह ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने मिलती है, तो हम इससे एग्री करेंगे दो चीज़ों को। और यहाँ पे जो है सेंड ऑफ डायग्नोस्टिक डेटा वगैरह जो ये ऑप्शनल है, तो इसे आपको जो है सिलेक्ट नहीं करना है। बैटरी यहाँ पे 48% है। फ़ोन जो इनिशियली हमने जब वेलकम स्क्रीन स्क्रीन पे स्टार्ट किया तभी जो है 48% बैटरी, तो आप यहाँ पे जो है ध्यान रखिए इसके बारे में। तो इसे करते हैं अग्री। यहाँ पे जो आप डेटा जो है अगर आपके दूसरे गैलेक्सी और एंड्रॉयड डिवाइस में जो यहाँ पे जो आप ट्रांसफ़र वगैरह कर सकते हो, तो हम अभी इसे ट्रांसफ़र नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली जो है स्किप करेंगे। यहाँ पे वाईफाई पे जो हम कनेक्ट कर लेते हैं, वाईफाई नेटवर्क पे। तो यहाँ पे जो फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई भी जो इसमें सपोर्टेड है, तो 2.4 पे पहले जो हम इसे कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो है वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। गेटिंग योर फ़ोन रेडी। यहाँ पे डिस्प्ले आप देख सकते हो, थोड़ा जो यहाँ पे रेनबो इफेक्ट देखने मिलता है। भले ये सैमसंग का सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, लेकिन व्यूइंग एंगल में जो यहाँ पे आपको रेनबो इफेक्ट देखने मिलता है जो बाकी फ़ोन में आपको देखने मिलता है। यूजुअली सैमसंग के जो है फ्लैगशिप एस सीरीज़ के फ़ोन में ये देखने नहीं मिलता है। मेरे पास गैलेक्सी S21 FE है, तो यहाँ पे ऐसा वाला मुझे रेनबो इफेक्ट देखने नहीं मिलता, जो यहाँ पे मैंने नोटिस किया इसलिए आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो देखते हैं कितना टाइम लेता है गेटिंग योर फ़ोन रेडी ये स्क्रीन जाने के लिए। फिर से जो हम यहाँ पे कॉपी ऐप्स एंड डेटा के स्क्रीन पे यहाँ पे आ चुके हैं। अभी भी हमें कुछ कॉपी नहीं करना है, तो डोंट कॉपी यहाँ पे करेंगे। और अगेन चेकिंग इन्फो, देखते हैं कितना टाइम लेता है। इन हैंड फील जो है फ़ोन का अच्छा यहाँ पे जो देखने मिल रहा है मुझे। प्लास्टिक फ्रेम है यहाँ पे, ये बात भी आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे फ्रेम जो है प्लास्टिक फ्रेम है। अगर ये एल्यूमिनियम होता तो यहाँ पे जो आपको एंटेना बैंड जो है दिखते, लेकिन यहाँ पे है नहीं। इसे डोंट कॉपी किया है हमने। और यहाँ पे जो अकाउंट भी अभी हम साइन इन नहीं करेंगे, बाद में करेंगे। स्किप अकाउंट सेटअप, स्किप। यहाँ पे लोकेशन यूज़ नहीं करने देना है, स्कैनिंग वगैरह को आपको अलाउ नहीं करनी है, और डेटा वगैरह कुछ आपको सेंड नहीं करने देना है, या फिर इसमें आपका डेटा और जो बैटरी थोड़ी यूज़ होगी फ़ोन की, इसलिए एक्सेप्ट करना है आपको इसे। यहाँ पे फिंगरप्रिंट जो, यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने मिलेगा। तो फिंगरप्रिंट जो है रख के देखते हैं, आपको दिखाता हूँ। सिक्योर्ड बाय नॉक्स, तो भी नॉक्स के लिए मुझे लगता है यहाँ पे हम जो है पिन रख लेंगे। One two three four five six, six times जो है यहाँ पे मैं ज़ीरो एंटर करके रखता हूँ।
तो यहाँ पे जो है फिंगरप्रिंट सेटअप आपको दिखाता हूँ। तो ये मैं थंब से सेट करने वाला हूँ इस तरह से, फिफ्टीन ट्वेंटी। तो थंब के जो है सारे जो आपको ये थंब का पूरा पार्ट है, ये सारे जो है यहाँ पे पार्ट को लगाना है। मतलब कोई भी अगर यहाँ पे टच करोगे तो ये जो है फ़ोन को अनलॉक कर देगा। तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट हमने सेटअप कर लिया आपको दिखाने के लिए कि जो है फिंगरप्रिंट जो है किस तरह से फ़ोन को अनलॉक करता है वगैरह। अभी यहाँ पे रिकमेंडेड ऐप्स का जो है आपको ये अनटिक करना है क्योंकि आपको ज़रूरत नहीं है इसकी स्मार्ट ट्यूटर वगैरह की। और सैमसंग अकाउंट भी जो आपको नहीं बनाना है, अगर सैमसंग अकाउंट बनाओगे तो एडिशनल अकाउंट बन जाएगा, एडिशनल सिंक होगा, आपका डेटा और बैटरी और भी जो इसमें ज़्यादा जाएगी, तो इसे आपको स्किप कर लेना है। आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैं पर्सनली जो आपको ये सजेस्ट नहीं करता। ये सारे सैमसंग की सर्विसेज है, कोई ज़रूरत नहीं। अगर आपको ज़रूरत है पहले से यूज़ करते हो तो आप ले सकते हो, अदरवाइज़ आपको इसे स्किप कर लेना है। यहाँ पे अगेन सैमसंग सर्विसेज वगैरह सबको अनटिक अनटिक और अनटिक करना है, फिर अग्री करना है। और यहाँ पे आपको डार्क मोड या लाइट मोड ये प्रेफरेंस सिलेक्ट करना है, तो डार्क मोड सिलेक्ट कीजिए, बैटरी सेव होगी और नाइट टाइम में अच्छा व्यूइंग एक्सपीरियंस मिलेगा। अभी मैं लाइट मोड सिलेक्ट करता हूँ क्योंकि आपको सारी चीज़ें दिखानी है इसलिए। तो लाइट मोड पे ही जो हम इसे your all setup, finish, experience Samsung services. तो यहाँ पे कुछ सिलेक्ट नहीं किया मैंने, बट यहाँ पे मुझे अग्री डिसअग्री, यस, यहाँ पे जो है मैं इसे अनटिक कर सकता हूँ सभी को, अप्लाई, गैलेक्सी स्टोर वगैरह, ओके ये सब मैंने कर दिया है। ग्लांस ऑन सैमसंग और ये डिस्कवर वगैरह, तो ये सारी चीज़ें एक ही है। मैंने तीनों को भी यहाँ पे जो तीन चार ये जो वर्ड्स लिखे, गैलेक्सी स्टोर, माई गैलेक्सी, सबको टैप करके देखा तो सब एक ही बार में आते हैं, आपको बस स्किप कर देना है। लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेनी है और यहाँ पे discover and install great apps, तो ये ग्रेट ऐप्स क्या है यहाँ पे मुझे कुछ क्लिक करने पे दिखाई नहीं दे रहा है। और स्किप पे भी ओके मैं स्किप कर सकता हूँ। एग्जिट सेटअप और you want to postpone setting up your new device apps वगैरह, यस कर लेते हैं। और ये हो चुका है हमारा फ़ोन ऑन, मतलब यहाँ पे आप सारे ऐप्स वगैरह देख सकते हो ठीक तरह से। इस तरह से जो आपको वेलकम स्क्रीन यहाँ पे देखने मिलती है। और बाय डिफ़ॉल्ट जो है कुछ आपको ऐप्स एडिशनल देखने मिलते हैं। फ़ोन पे है, स्नैपचैट है, अमेजॉन है, Spotify, Netflix, Daily Hunt, Truecaller दिया गया है जो एकदम बेकार ऐप है और जो आपका डेटा कॉन्टैक्ट्स वगैरह सब चुराता है, तो पहले इसे जो है हटा लीजिए ट्रू कॉलर को।
यहाँ पे लिंक्डइन वगैरह देखने मिलता है, आउटलुक है, माइक्रोसॉफ्ट 365 तो ठीक है, लिंक्डइन यूज़ करते हो तो रख सकते हो, वन ड्राइव वगैरह ये सारी चीज़ें जो है अनइंस्टॉल कर सकते हो। यस, यहाँ पे आप देख सकते हो वन ड्राइव भी जो है यहाँ पे डिसेबल कर सकते हो अगर अनइंस्टॉल नहीं कर सकते तो। आउटलुक जो है यहाँ पे आप इसे अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो इन सबको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। यहाँ पे ये जो विजिट है इससे भी आप रिमूव कर सकते हो इस तरह से। सैमसंग फ्री को भी जो यहाँ पे आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो मुझे अच्छी लगी कि आप मैक्सिमम ऐप्स को जो है अनइंस्टॉल कर सकते हो। गूगल के बाय डिफ़ॉल्ट ऐप है, इन्हें भी जो है आप अनइंस्टॉल डिसेबल कर सकते हो, अनइंस्टॉल नहीं हो रहे तो कोई इशू नहीं है। यूट्यूब म्यूज़िक अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो ऐसे सारे ऐप्स है, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कौन कौन से ऐप्स रखने हैं, कौन कौन से ऐप्स अनइंस्टॉल करने हैं। इस तरह से गैलेक्सी स्टोर है, इसे आप रिमूव मतलब डिसेबल कर सकते हो, अनइंस्टॉल नहीं होगा ये। तो ये सारी चीज़ें हैं। और इनिशियल इंप्रेशन यहाँ पे अगर मैं बताऊँ तो फ़ोन जो है यहाँ पे आप देख सकते हो, ये लगता है मुझे 120 हर्ट्ज़ पे। हम चेक करते हैं तो हम जाते हैं सीधे सेटिंग्स में, और बाय डिफ़ॉल्ट फ़ोन ऑन करने के बाद आपको देख सकते हो आप यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऑन है। तो ब्लूटूथ को बंद कर लेना है, यहाँ पे ऑटो रोटेट रोटेट की ज़रूरत नहीं, इसे भी बंद कर रहा हूँ मैं, साउंड पे रहने देता हूँ यहाँ पे। और ऑटो ब्राइटनेस ये एक आपको जो है बंद कर देना है, क्योंकि ऑटो ब्राइटनेस भी जो है ज़्यादा बैटरी जो यहाँ पे ले सकता है। यहाँ पे मैन्युअली मैं ब्राइटनेस एडजस्ट करता हूँ आपको दिखाने के लिए। और यहाँ पे बैकग्राउंड में आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हम जाते हैं डिस्प्ले में, क्योंकि इसका डिस्प्ले जो है 120 हर्ट्ज जो है सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे मोशन स्मूथनेस देख सकते हो, हाई है, मतलब ये 120 हर्ट्ज पे अभी चल रहा है। तो 120 हर्ट्ज पे जो है ज़्यादा स्मूथ लगेगा आपको, फ़ोन स्मूथ फील होगा, लेकिन बैटरी आपकी ज़्यादा जा सकती है। तो 60 हर्ट्ज पे भी आप रख सकते हो। तो अभी आपको दिखाने के लिए मैं 120 हर्ट्ज पे इसे चलाता हूँ। और अगर बात करें इसके स्टोरेज की, तो यहाँ पे हम इसका स्टोरेज देख लेते हैं। अभी मैंने कोई ऐप वगैरह इंस्टॉल नहीं किया है, तो स्टोरेज आपको कितना देखने मिलता है यहाँ पे हम इसमें देखेंगे। तो ये रहा इसका स्टोरेज। आउट ऑफ 128 जीबी आपको 100 जीबी जो है फ्री देखने मिलता है, मतलब 28 जीबी, मतलब मोस्ट ऑफ द फ़ोन में जो आपको 110, 112 जीबी देखने मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो है सैमसंग का यूआई होने की वजह से आपको वो दस बारह जी बी जो है कम यहाँ पे देखने मिलता है। तो 100 GB out of 128 GB. RAM भी जो है यहाँ पे 2.3 जीबी अवेलेबल है आउट ऑफ 6 जीबी। तो यहाँ पे रैम जो है आप प्लस कर सकते हो इस तरह से, अगर आपके फ़ोन में स्टोरेज सेव होगा, मतलब स्पेस वगैरह होगा तो, लेकिन इतना कुछ ये जो है परफॉर्मेंस में हेल्प नहीं करता है। तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें देख सकते हो, डायग्नोस्टिक वगैरह ये सारी चीज़ें। बैटरी का जो यूसेज पैटर्न ये स्कैन करेगा और फिर आपको जो है अच्छी बैटरी लाइफ यहाँ पे देखने मिलेगी। लेकिन ये जो सिक्स थाउजेंड एम एच के साथ वाला फ़ोन है तो इसके अंदर आपको बैटरी जो है ज़्यादा अच्छी देखने मिलने ही वाली है। यहाँ पे पावर सेविंग मोड वगैरह जो है आपको देखने मिलता है, बैकग्राउंड यूसेज लिमिट्स वगैरह ये सारी सेटिंग्स यहाँ पे आपको देखने मिलती है।
यहाँ पे आपको 6.5 इंचेस का जो सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, 120 हर्ट्ज आपको दिखा दिया। तो डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये 4K जो है 60 एफ पी एस का वीडियो है। तो यहाँ पे जो अप टू इसमें आपको 1080 30 एफ पी एस के जो है वीडियो सपोर्ट मिल जाता है। और प्ले करते इसे, और एच डी आर जो है यहाँ पे आपको नहीं देखने मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये रहा, और यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एच डी आर लिखा होता है। अगर आपका फ़ोन एच डी आर सपोर्ट करता है तो यहाँ पे एच डी आर सपोर्ट नहीं मिल रहा है। और स्पीकर क्वालिटी भी यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, वॉल्यूम फुल करता हूँ, ब्राइटनेस थोड़ी इसकी बढ़ा देते हैं हम यहाँ पे, अराउंड 80% कर लेते हैं ब्राइटनेस, ताकि आपको वीडियो अच्छे से दिखे। और एज एक्सपेक्टेड जो सैमसंग की सुपर एमोलेड डिस्प्ले है तो आपको colours, sharpness, brightness, viewing angle जो अगर आप यहाँ पे कुछ कंटेंट देखते हो, इसे व्यू कर रहे हो ऐसे साइड व्यू या फिर टिल्ट करते हो, तो इसमें क्वालिटी आपको जो है अच्छी देखने मिलती है। जो रेनबो इफेक्ट है वाइट बैकग्राउंड में आता है वो यहाँ पे देखने नहीं मिल रहा है। तो हमारा वाटर ड्रॉप नॉच है यहाँ पे, तो इसकी डिस्प्ले क्वालिटी है। डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में कोई कंप्लेंट्स नहीं है। और वीडियो जो है बहुत आराम से जो है स्मूथली यहाँ पे प्ले हो रही है। तो पिक्चर क्वालिटी विदाउट डाउट अच्छी है। अभी यहाँ पे आपको मैं कुछ म्यूज़िक भी सुना देता हूँ। तो म्यूज़िक में यहाँ पे आपको, अ, ड्यूअल फ्रंट फेसिंग स्पीकर मिलने की जगह आपको बस जो है, अ, डाउन फायरिंग जो है, बॉटम फायरिंग जो है स्पीकर देखने मिलता है। तो यहाँ पे हम प्ले कर दे कोई भी एन सी एस का म्यूज़िक।
देखिए हमारी फिल्म पठान।
तो यहाँ पे जो फ्लिकर हो रहा है तो मैं यहाँ पे डार्क मोड जो अप्लाई कर देता हूँ। ये रहा डार्क मोड, और अभी आपको फ्लिकरिंग देखने नहीं मिलेगी, लेकिन साउंड क्वालिटी इसकी टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो फ्रंट फेसिंग जो आपको स्पीकर देखने नहीं मिलता, बॉटम फायरिंग ये वाला जो आपको सिंगल लाउड स्पीकर देखने मिलेगा। क्वालिटी यहाँ पे सुन लीजिए, वॉल्यूम फुल है।
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking. I'm feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from.
I'm looking for a way.
तो स्पीकर क्वालिटी जो है अच्छी है, लाउड है मैं कहूँगा, बस थोड़ा सा जो है टिनी साउंड करता है स्पीकर। जो बेस, अगर आपके बेस वाले साउंड वगैरह होंगे तो उतना बेस यहाँ पे आपको देखने नहीं मिलता है। छन छन की आवाज़ जो यहाँ पे ज़्यादा देखने मिलती है, लेकिन यूजेबल स्पीकर है, आपको आवाज़ जो यहाँ पे बहुत अच्छी से जो है देखने मिल जाएगी। फिर जो है बात करते हैं इसके कैमरा की, तो ये रहा हमारा इसका कैमरा। इस तरह से जो आपको इसका कैमरा इंटरफेस जो आपको देखने मिल जाएगा। और यहाँ पे जो मेन कैमरा जो यहाँ पे ये हमारा 50 मेगापिक्सल का जो जेन फाइव सेंसर है, इसका जी एन फाइव सेंसर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको टू एक्स जूम देखने मिलेगा, अल्ट्रा वाइड देखने मिलेगा। इसमें जो आपको 8 मेगापिक्सल का 120 डिग्री अल्ट्रा वाइड जो है कैमरा देखने मिल जाता है। और इस तरह का इंटरफेस है। अगर यहाँ पे हम बात करें, यहाँ पे आपको वीडियो मोड इस तरह से यहाँ पे देखने मिल जाता है। वीडियो मोड में भी अगर बात करें तो फोर के थर्टी एफ पी एस तक की जो आपको यहाँ पे वीडियो क्वालिटी जो आप यहाँ पे शूट कर सकते हो। यहाँ पे मोर में अगर हम देखें तो प्रो वीडियो जो यहाँ पे आपको देखने मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। प्रो फोटोज़ तो देखने मिलता है, लेकिन सैमसंग में जो प्रो वीडियो देखने मिलता है। तो यहाँ पे अगर आप वीडियो शूट वगैरह करते हो तो यहाँ पे focus, white balance, shutter speed हो गई, आई एस ओ हो गई, ये सारी चीज़ें जो है आप ठीक से मैनेज कर सकते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे पोर्ट्रेट जो एज एक्सपेक्टेड देखने मिल जाता है। यहाँ पे फन यहाँ पे मोड इन्होंने बताया, तो यहाँ पे फन एग्जैक्टली क्या क्या है, कैसे यहाँ पे कुछ आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से जो यहाँ पे कुछ बग्स वगैरह आएंगे डिस्प्ले पे, ये सारी चीज़ें, तो ये आप बाद में भी देख सकते हो। और यहाँ पे जो है मैक्रो मोड भी आपको देखने मिलता है, तो मैक्रो मोड के लिए मुझे लगता है कि हमें यहाँ पे ऊपर कहीं पे जो है चेक करना होगा कि माइक्रो मैक्रो मोड जो है किस तरह से एक्टिव होता है। और जो टू मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा, इसे अगर आपको एक्सेस करना है तो आपको जाना है मोर में, और मोर में जाके यहाँ पे आप मैक्रो पे क्लिक करना है। तो ये अभी मैक्रो मोड ऑन हो चुका है। और अगर मैं यहाँ पे आप देख सकते हो ये कितना जो है आपको डिस्टेंस पे जो है टेक्स्ट दिखाता है और फोटो लेता है, तो आप बहुत नज़दीक से जो है फ़ोटोज़ ले सकते हो। बस टू मेगापिक्सल का कैमरा है, इसलिए आप जो है आपको इतनी क्वालिटी अच्छी देखने नहीं मिलेगी। फ़ोटोज़ में जो ये सारी सेटिंग आपको देखने मिलती है। सीन ऑप्टिमाइज़र है, शॉर्ट सजेशन है, स्कैन क्यू आर कोड्स है। यहाँ पे जो है शटर बटन आपको जो है स्वाइप करने पे भी आपको जो है बस शॉट वगैरह ले सकते हो, वाटर मार्क की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे ऑटो एफ पी एस आपको देखने मिलेगा, वीडियो स्टेबलाइजेशन आपको यहाँ पे देखने मिलेगा, ऑटो एच डी आर यहाँ पे आपको देखने मिलेगा। ग्रिड लाइंस जो आपको ऑन कर लेनी है, मैं तो पर्सनली यूज़ करता हूँ। लोकेशन टैक्स की ज़रूरत नहीं है, आप कहाँ पे फोटो लेते हो उसकी लोकेशन जो सेव होती रहती है, तो वो आपको ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। Show Snapchat lenses in fun mode, तो ओके, वो फन मोड में जो आपको स्नैपचैट रिलेटेड जो फीचर इन्होंने दिया हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने मिलती है। सीन ऑप्टिमाइजर हम ऑन ही रखेंगे, स्कैन क्यू आर भी हम यहाँ पे ऑन रखेंगे। और यहाँ पे जो आपको मैक्सिमम जूम जूम जो है फोटो में वो मिलता है अप टू टेन एक्स, ये रहा, ये टू एक्स है, ये करेंगे हम two X, four X and ten X. तो ये सारा जो है डिजिटल जूम है। यहाँ पे जो है टेलीफोटो या जूम कैमरा आपको देखने नहीं मिलता है। तो फोटोज़ में जो है आप up to ten X zoom कर सकते हो। और अगर बात करें वीडियोस की, या अगर हम वीडियो में, और वीडियो हम करेंगे यहाँ पे U H D thirty F P S, और यहाँ पे आप देखते हैं कितना जो है ये जूम होता है। तो यहाँ पे भी जो अप टू टेन एक्स आपको जो है जूम देखने मिलता है, जो कि अच्छी बात है। तो दोनों में भी जो आपको डिजिटली जो है टेन एक्स जूम जो है आपको देखने मिल जाता है। और U H D thirty F P S तक जो यहाँ पे आपको वीडियो रिकॉर्डिंग जो है करने देखने मिलती है। पिक्चर क्वालिटी की यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे टेक्स्ट स्कैन का आ रहा है। हम इसे जो है स्कैन करके देखते हैं, व्यू फुल टेक्स्ट। तो ये टेक्स्ट फीचर एग्जैक्टली कैसे काम कर रहा है ये देख लेते हैं। इसे मैं क्लिक करता हूँ टेक्स्ट स्कैन, तो ये एनालाइज कर रहा है। इससे करते हैं एक्सट्रैक्ट टेक्स्ट भी आप यहाँ पे कर सकते हो। तो जितना लिखी हुई चीज़ें हैं वो जो आप यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर सकते हो एक तरह से, ये देख सकते हो आप। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे कॉपी कर सकते हो और फिर पेस्ट कर सकते हो। स्कैन कर लिया, ये फोटो आप जो है सेव कर सकते हो इस तरह से। क्रॉप भी करने की ज़रूरत नहीं आपको मैन्युअली, ये ऑटोमेटिकली जो है ये देख सकते हो आप, क्रॉप भी कर लेता है। तो ये फीचर अच्छा है। जो हमने स्कैन किया है अगर उसे पेस्ट करना है तो यहाँ पे आपको मैं पेस्ट करके भी दिखाता हूँ। ये देख सकते हो जो सारा टेक्स्ट था वहाँ का वो यहाँ पे हमने पेस्ट कर लिया। तो ये वाला जो है वो फीचर है कैमरा में जो कि बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे से काम कर रहा है एम सीरीज़ के इस फ़ोन में भी। तो यहाँ पे हम बाकी जो है चीज़ें देख लेते हैं। यहाँ पे अल्ट्रा वाइड भी देख लेते हैं एक बार। तो इस तरह का अल्ट्रा वाइड आपको देखने मिलेगा, 120 डिग्री का जो अल्ट्रा वाइड है। और यहाँ पे ऐसी फ़ोटो हम क्लिक कर लेते हैं और इसकी क्वालिटी देखते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट था, तो अल्ट्रा वाइड में फोकस नहीं है, तो आप देख सकते हो क्वालिटी कुछ खास आती नहीं है। अब यहाँ पे पेपर जो इतने ही डिस्टेंस पे रखा है मैंने, और अल्ट्रा वाइड से जो मैं यहाँ पे देखिए फ़ोटो ले रहा हूँ, लेकिन जो टेक्स्ट की शार्पनेस है वो बहुत कम है। रीड कर सकते हो आप, रीडेबल है, लेकिन जो क्वालिटी है वो उतनी अच्छी नहीं है। डिटेल जो है थोड़ी फेड आती है, लेकिन ठीक है अल्ट्रा वाइड।
होना ज़रूरी है। अगर ट्वेल्व मेगापिक्सल हो तो बहुत अच्छा होता। बात करते हैं इसके फ्रंट फेसिंग कैमरा की, तो यहाँ पे जो आपको थर्टीन मतलब वन थ्री मेगापिक्सल का जो है फ्रंट फेसिंग कैमरा जो देखने मिलता है, ये रहा यहाँ पे। और फ्रंट फेसिंग में जो है यहाँ पे आपको ये सारे मोड वगैरह यहाँ पे देखने मिलते हैं। वीडियो मोड में जो है आप फ्रंट फेसिंग में full H D thirty F P S तक की जो है सेटिंग कर सकते हो। और फ्रंट में भी जो आपको यहाँ पे pro video, pro photo, single take, panorama, ये सारी चीज़ें देखने मिलती है। नाइट मोड भी देखने मिलता है। और पोर्ट्रेट जो है यहाँ पे यस फ्रंट में भी आपको यहाँ पे जो है पोर्ट्रेट मोड देखने मिल जाता है। ये फन जो है स्नैपचैट का कुछ फीचर है, तो इसे हम बाद में देखेंगे। तो फ्रंट की अगर बात करें तो फोटो ले लेते हैं एक बार, और यहाँ पे हम फोटो देखेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ नाइट मोड या फिर फिल्टर वगैरह ऑन नहीं किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो डिटेल अच्छी खासी आती है। और थर्टीन मेगापिक्सल की अगर हम डिटेल्स देखें तो ये आपको डिटेल जो इसकी देखने मिलेंगी। तो फोटो जो है ये खींच रहा है यहाँ पे नाइन मेगापिक्सल दिखा रहा है इंस्टेड ऑफ थर्टीन मेगापिक्सल, तो पता नहीं ये कैसे ऑटोमेटिक कुछ ये जो है चेंज कर रहा है। और three point four four M B का जो यहाँ पे फ़ोटो आई है जेपेग में। तो इस तरह की जो आपको फ़ोटो क्वालिटी जो इसकी देखने मिलती है। वीडियो आप जो है thirty F P S full H D पे जो इसमें शूट कर सकते हो फ्रंट फेसिंग में। तो इस तरह से जो आप यहाँ पे फ्रंट कैमरा यूज़ कर सकते हो और अच्छी क्वालिटी है, डिसेंट क्वालिटी है मैं कहूँगा। डायनामिक रेंज वगैरह भी जो यहाँ पे आपको अच्छी देखने मिल जाती है। फिर जो है बात करते हैं इसके स्लो मोशन की, तो स्लो मोशन यहाँ पे जो आपको मोर ऑप्शन में देखने मिलेगा। तो यहाँ पे सुपर स्लो मोशन है एंड स्लो मोशन है। तो ये रहा हमारा सुपर स्लो मोशन और ये जो है कुछ हमारा यहाँ पे स्लो मोशन जो है देखने मिलता है। और अगर दोनों की हम क्वालिटी यहाँ पे अगर हम देखें, एक बार शूट करके जो हमें ये देखना होगा, तो मैं शूट करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो स्लोमो चेक करके देखा, मैंने पहले जो स्लोमो वीडियो ली है आपको दिखा देता हूँ। तो ये जो है स्लोमो वीडियो है, स्लो मोशन वीडियो, यहाँ पे आप क्वालिटी यहाँ पे देख सकते हो। और फ्लिकर आता ही है, भले ये स्टूडियो टाइप लाइट है लेकिन फ्लिकर यहाँ पे आपको देखने मिलेगा। और यहाँ पे साउंड आपको देखने नहीं मिलता है। और जो स्लोमो है ये एफ पी एस कितना है वो तो बाद में जान लेंगे हम, लेकिन जो क्वालिटी है ये ten eighty by seven twenty P जो ये रिकॉर्ड करता है, एच डी पे, फुल एच डी पे नहीं करता है। और ये है सुपर स्लोमो का सैम्पल। तो सुपर स्लोमो जो है ये इसके हिसाब से ही लेता है, आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत स्लो कर लेता है ये अपने वीडियो को, और उतना पार्ट ये शूट करेगा, बाकी पार्ट शूट नहीं करेगा। और सेम ये भी जो है सेवन ट्वेंटी पी में जो है सुपर स्लोमो शूट करता है। तो स्लो मोशन जो इस फोन में आपको सेवन ट्वेंटी पी पे ये रिकॉर्ड कर, करने मिलेंगे, एच डी में रिकॉर्ड करने मिलेंगे, फुल एच डी में रिकॉर्डिंग नहीं करने मिलेगी। और जो सुपर स्लो है कुछ इस तरह से काम करता है, ये देखिए, मतलब कुछ एक्शन होनी चाहिए इसके सामने, तो ये जो उतना पार्ट शूट करेगा। फॉर एग्जाम्पल ऐसे मैंने पेपर पकड़े हैं, अब इसे मूव करता हूँ, ये देखिए ये अपने हिसाब से उतना शॉर्ट लेगा, आप जो यहाँ पे इसे पॉज वगैरह नहीं कर सकते सुपर स्लो को, ये देखिए। तो इस तरह से जो ये सुपर स्लो काम करता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप जो है स्लो मोशन ही जो है यूज़ किया कीजिए। यहाँ पे जाके ये वाला स्लो मो वाला फीचर, सुपर स्लो की जो है यहाँ पे आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सुपर स्लो में जो है फ़ोन उसके हिसाब से जो है मूवमेंट डिटेक्ट करके जो है शॉट जो है कैप्चर करेगा। यहाँ पे हाइपर लैप्स वगैरह देखने मिलता है, पैनोरामा आपको देखने मिलेगा, सिंगल टेक है, फूड फोटोग्राफी करनी तो वो है। नाइट मोड यहाँ पे हम देख लेते हैं, तो नाइट मोड भी आपको यहाँ से एक्सेस करता जो है देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है मैं एक नाइट मोड फोटो लेता हूँ और एक विदाउट नाइट मोड फोटो लेता हूँ और आपको जो है सैंपल दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ फोटो नाइट मोड में यहाँ पे जो है क्लिक की है। तो ये पहली फोटो आप देख सकते हो, ये नाइट मोड पे डिटेल से आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो I S O वगैरह, और यहाँ पे शटर स्पीड से पता कर सकते हो ये नाइट मोड की फ़ोटो है। और यहाँ पे लाइट इतनी नहीं थी, लेकिन फ़ोटो को इसने ब्राइट कर दिया है। और डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत अच्छी खासी डिटेल जो ये कैच करता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो छोटे से छोटा टेक्स्ट जो है यहाँ पे अच्छे से कैच कर लेता है। ये है विथ फ्लैश, तो फ्लैश में तो कोई इशू नहीं है, फ्लैश में तो बहुत अच्छे से फ़ोटो ले लेता है। और ये एकदम मैंने जो है पूरी लाइट्स बंद कर दी थी, और तो भी जो है मुझे यहाँ पे कैलेंडर जो है हल्का सा देखने मिल रहा है। मैं यहाँ पे ब्राइटनेस फुल करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे ब्राइटनेस फुल है, तो यहाँ पे जो मुझे इन पर्सन जो है यहाँ पे एक शेड दिखाई दे रही है कैलेंडर की, ये फ्लैश के साथ है अगेन, और ये अगेन नाइट मोड है। एक साइड से ही लाइट आ रही थी, वही लाइट जो इसने कैच करके जो है पूरी तरह से फ़ोटो ली है। तो नाइट मोड में जो है अच्छी फ़ोटो आती है, लेकिन एकदम डार्क लाइट होगी, इस तरह का सिनेरियो होगा जहाँ पे आपको जो है हल्की सी फ़ोटो देखने मिलती है जहाँ से लाइट होगी वहाँ से, लेकिन जो है बाकी कुछ देखने नहीं मिलता। लेकिन थोड़ी सी लाइट होगी तो ये फ़ोन जो अच्छे से मैनेज करता है जिस तरह से यहाँ पे नाइट मोड में किया है। और फ्लैश भी जो है सिंगल एलईडी है, तो फ्लैश की भी जो है फ़ोटो यहाँ पे अच्छी देखने मिलती है, कलर्स वगैरह यहाँ पे आप देख सकते हो। फ्रंट में अगर हम बात करें इसके नाइट मोड की, तो यहाँ पे मैं फ्रंट फेसिंग में भी आपको जो है एक आइडिया दे देता हूँ कि किस तरह से जो इसका नाइट मोड यहाँ पे काम करता है। यहाँ पे ऑटोमेटिक कर लेता है ये या फिर मैन्युअली करेगा, वो भी हम यहाँ पे देखते हैं। तो मैं लाइट यहाँ की ये बंद करता हूँ और ये एक लाइट जो है यहाँ पे मैं बंद कर देता हूँ और हम अभी चेक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छी खासी जो है यहाँ पे ब्राइटनेस कम है, और यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा जो है जहाँ पे आपको इमेज जो है थोड़ी सी लैगी देखने मिलेगी क्योंकि लाइट जो है कम हो चुकी है। तो मैं आपको फ़ोटो लेता हूँ डायरेक्टली, तो ये नाइट मोड पे जो यहाँ पे स्विच नहीं करता है, जाते हैं मोर में और नाइट मोड पे जो है यहाँ पे हम क्लिक करके देखते हैं तो यहाँ पे नाइट मोड ऑप्शन ही नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो फोटो में जो है फ्रंट फेसिंग में आपको नाइट मोड यहाँ पे देखने नहीं मिल रहा है, इंस्टेड आपको यहाँ पे फ्लैश देखने मिलता है। अगर ऑटो फ्लैश पे करेंगे हम तो यस फ्लैश आता है, और ये वार्मर टोन है फ्लैश का। और यहाँ पे फिर एक बार फ्लैश के साथ फ़ोटो ले लेते हैं।
तो यस, इस तरह से जो है वार्मर टोन में आपको जो है फ्लैश के साथ फ़ोटो आती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो रेगुलर में आपको यहाँ पे नाइट मोड का जो है ये ऑप्शन इस तरह से यहाँ पे देखने मिल जाता है। तो फ्रंट फेसिंग में जो है नाइट मोड आपको देखने नहीं मिलता है। और अगर क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको मैं क्वालिटी दिखा देता हूँ। तो ये विदाउट नाइट मोड है, तो यहाँ पे आप डिटेल वगैरह देख सकते हो, एकदम जो है स्मूथ कर दिया है फ़ोन ने, एकदम इमेज जैसे होती है वैसे लग रही है। और ये विथ फ्लैश है, तो फ्लैश में जो आपको डिटेल इसने जो है रिटेन की अच्छी खासी तरीके से, तो ये बात आपको जो है यहाँ पे अच्छी देखने मिलती है। तो फ्लैश के साथ ही जो है मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप जो है फ़ोटो लिया कीजिए नाइट में, क्योंकि यहाँ पे आपको नाइट मोड जो है देखने नहीं मिलता है। तो कैमरा जो एक तरह से आपको यहाँ पे अच्छा देखने मिलेगा। अगर वीडियो की बात करें तो यहाँ पे हमें वीडियो जो है, मैं आपको U H D thirty F P S है शॉर्ट में आपको मैं आपको यहाँ पे जो है शूट करके दिखाता हूँ एक तरह से। तो यहाँ पे पहले तो फोकस चेक कर लेते हैं हम, यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट रख लेते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो फेस डिटेक्शन है, ड्यूअल पिक्सल नहीं है, लेकिन फिर भी जो है अच्छे से यहाँ पे जो है मुझे फर्स्ट इंप्रेशन में बता रहा हूँ वीडियो क्वालिटी अच्छी देखने मिल रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो इतने मैंने पास ऑब्जेक्ट लाया है तो भी जो ये फोकस कर रहा है इसके ऊपर, एक्सपोजर भी जो है अच्छे से मैनेज कर लेता है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक्सपोजर, लाइटिंग, ये सारी चीज़ें अच्छी है, तो ये आप देख सकते हो। और नो शेक टाइप की इन्होंने जो वीडियो एडवर्टीजमेंट की है इनके कमर्शियल्स में, तो वैसी टाइप का जो यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं इतना शेक कर रहा हूँ लेकिन जो है यहाँ पे ये सब्जेक्ट पे जो है ठीक से फोकस करके जो है यहाँ पे ओ I S आपको देखने मिलता है। और ये जो है U H D thirty F P S पे तो है, तो इसकी जो है ओ I S मुझे जो है यहाँ पे फर्स्ट इंप्रेशन मैं कहूँगा अच्छी है। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो मैं कितना शेक कर रहा हूँ फ़ोन को, लेकिन जो है इमेज अच्छे से जो है स्टेबल कर रहा है four K thirty F P S के वीडियो रिकॉर्डिंग में, और डिटेल अच्छी है, फोकस यहाँ पे आपको अच्छा देखने मिल जाता है इस तरह से। तो कैमरा क्वालिटी डेफिनेटली अच्छा, और ये फीचर यहाँ पे मुझे अच्छा लगता है सैमसंग का। देखिए ये पॉज किया वीडियो को, वीडियो अगेन स्टार्ट की, वहीं से स्टार्ट होगी, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे आप फोटोज़ भी ले सकते हैं, ये तो नॉर्मल है, लेकिन ये पॉज एंड प्ले ये फीचर जो है अच्छा है। फोर के थर्टी एफ में इसमें जो आपको ये देखने मिलता है। और यहाँ पे हमने जो ये फोर के थर्टी एफ पी एस की वीडियो जो शूट की है इसकी डिटेल दिखाता हूँ। One minute twenty three seconds की वीडियो शूट की है। और यहाँ पे डिटेल अगर हम देखें तो four forty eighty four M B की जो वीडियो हो चुकी है बस एक मिनट तेईस सेकंड की। तो इस तरह से आप देख सकते हो बिट रेट भी कितना इसका हाई हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे इसका मेगाबाइट जो है वीडियो का बहुत ज़्यादा हाई है। तो वीडियो यहाँ पे हम जो है प्ले कर लेते हैं। ये वीडियो तो प्ले हो ही रही है, बस वॉल्यूम नहीं, आवाज़ नहीं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे पॉज करता हूँ, ये देखिए डिटेल, ये जो रेगुलर यहाँ पे जो है यहाँ पे मैं रुकता हूँ, तो इसका रेगुलर एंगल है। और यहाँ पे अगर मैं जूम करूँ वीडियो में तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिटेल फोर के थर्टी एफ पी एस पे। तो यस डेफिनेटली डिटेल यहाँ पे अच्छी है। और जो ओ एस पार्ट दिखा रहा था, ये रहा ओ एस पार्ट। मैं जितना शेक कर रहा था फ़ोन को आपको वीडियो में दिख रहा था, उससे कम शेक जो है यहाँ पे वीडियो में जो है हो रहा है, जो इस फ़ोन ने शूट किया है। तो ओ एस जो है डेफिनेटली फोर के थर्टी एफ पी एस में जो है काम करता है और अच्छे से काम कर रहा है। तो ये सारे जो इसके कैमरा फीचर्स है, कैमरा मोड्स है, ये सारे जो आप, आप खुद से भी जो है देख सकते हो। फिर जो है बात करते हैं इसके बैटरी की। तो यहाँ पे जो आपको इसकी बैटरी जो आपको बैटरी एंड डिवाइस केयर में देखने मिलेगी, तो सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी है। कुछ टाइम के लिए जो आपको आपका यूसेज पैटर्न जो इसको समझने देना होगा, तो फोर्टी परसेंट यहाँ पे इन्होंने यूसेज पैटर्न मेरा समझा है अभी जब तक मैंने आपको आपके सामने जो है फ़ोन यूज़ किया तब तक। और यहाँ पे आप देख सकते हो अडेप्टिव ब्राइटनेस हो गया, यहाँ पे जो है चार्जिंग टेम्परेचर, इसके बारे में सारी चीज़ें। और यहाँ पे ऑटो रिस्टार्ट दिया गया है, तो ऑटो रिस्टार्ट भी जो आप यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ऑन कर सकते हैं यहाँ पे, जो कि अच्छी बात होती है। Uh, मेरे Galaxy S twenty one F E जिसमें ये वीडियो शूट हो रहा है, यहाँ पे मैंने जो ऑटो रिस्टार्ट ऑन रखा है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आपके भी जो है फ़ोन में आप जो है ऑटो रिस्टार्ट ऑन कर सकते हैं, ऑन करके रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे चेक करें यू टी ओ रिस्टार्ट, जिससे कि जो है तो यहीं पे जो आपको ऑटो रिस्टार्ट जो ऑटो ऑप्टिमाइजेशन, इसे जो यहाँ पे ऑन करना है, जिससे कि आपका फ़ोन जो है जब भी नीड होगी फ़ोन को रिस्टार्ट होने की, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है रिस्टार्ट होगा और आपको जो मैन्युअली से रिस्टार्ट वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। तो बैटरी जो है सिक्स थाउजेंड एम एच है। आपको जो है सॉफ्टवेयर अबाउट भी, सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह भी यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ऑटो डाउनलोड आपको नहीं करना है सॉफ्टवेयर, मैन्युअली आप कीजिए, ऐसा सजेस्ट करूँगा मैं। कनेक्टिंग टू सर्वर देखते हैं फ़ोन को जो इनिशियली कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आता है या नहीं आता है वगैरह, क्योंकि फोर ईयर्स का ओ एस अपडेट है एंड फाइव ईयर्स का सिक्योरिटी अपडेट यहाँ पे देखने मिलेगा। तो ये अप टू डेट है phone, one U I five point one है करंट वर्जन देखने मिला। सिक्योरिटी पैच जो है जून का है, तो जुलाई अगस्त खत्म होने आया है, तो देखते हैं सिक्योरिटी पैच का अपडेट जो है कब तक यहाँ पे आता है। अबाउट फ़ोन में जाके देखें तो यहाँ पे जाते हैं सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में, one U I five point one Android thirteen यहाँ पे आपको जो है देखने मिल जाता है। तो यहाँ पे फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन तक जो इसमें मेजर एंड्रॉयड अपडेट जो है आना चाहिए। आपको जो इस तरह से बिल्ड नंबर भी जो है यहाँ पे दबाना है उतने बार जितने बार यहाँ पे मैंने प्रेस करके दिखाया। और फिर जो आपको डेवलपर ऑप्शन भी जो है एनेबल कर लेना है। और यहाँ पे आप डेवलपर ऑप्शन में जाओगे तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी मेमोरी ये यूज़ कर रहा है, आउट ऑफ कितनी मेमोरी यहाँ पे जो है आपको देखने मिलती है। और यहाँ पे जाके आपको ऑटो अपडेट भी बंद करना है क्योंकि आपको मैन्युअली अपडेट करना है। और आपको फ़ोन को और फा, फास्ट फील कराना है, स्पेशली सैमसंग फ़ोन में करोगे तो अच्छा है। स्कैन थ्रॉटलिंग ऑन ऑफ रखना है, ऑन रखना है वाईफाई का, जिससे आपकी बैटरी सेव होगी। बस यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आपको animation, window animation scale zero point five, transition animation scale zero point five, animator duration scale zero point five. अभी आप देख सकते हो फ़ोन कितना जो है फास्ट फील हो रहा है। तो ये जो है आपको आपके गैलेक्सी डिवाइस में करना है अगर आपको ये स्मूथनेस चाहिए हो तो। 120 हर्ट्ज़ पे प्लस जो रिस्पॉन्स है इसका जो है बढ़ चुका है। तो इस तरह से जो है बेसिकली आपको ये फ़ोन देखने मिलता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर मैंने सेट करके रखा है, वो आपको लास्ट में दिखा देता हूँ। ये रहा। लॉक करते टाइम बटन को प्रेस करना है, अनलॉक करते टाइम बस हल्का सा उसके ऊपर जो आपको फिंगर को रखना है, प्रेस नहीं करना है। ये देखिए लॉक किया, बटन को प्रेस किया और अनलॉक करते टाइम बस थंब को रखा, फ़ोन जो अनलॉक हो गया। तो फिंगरप्रिंट फास्ट है, बहुत ज़्यादा फास्ट तो नहीं है लेकिन ठीक ठाक है। बटन प्रेस भी कर सकते हो आप इस तरह से, लेकिन बटन प्रेस पे जो यहाँ पे आप देख सकते हो ये लॉक स्क्रीन पे जाता है। ये देखिए अभी बटन दबाऊंगा तो ये लॉक स्क्रीन पे जाता है और बस ऐसे ही रखूँगा फिंगर को तो ये अनलॉक कर देता है। तो इस तरह से जो है फिंगरप्रिंट काम करता है। तो इस तरह से फिंगरप्रिंट जो आपको यहाँ पे देखने मिलता है। नॉक सिक्योरिटी आपको जो है इसके अंदर देखने मिलती है। और ओवरऑल अगर मैं फ़ोन की बात करूँ तो डेफिनेटली मुझे लगता है वैल्यू फॉर मनी सैमसंग का फ़ोन है, अराउंड twenty thousand rupees, under twenty thousand ही है। तो इसका जो एट वन ट्वेंटी एट है ये ओवर ट्वेंटी थाउजेंड है, तो सेल में जो है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा। तो इस तरह से जो है आप ये galaxy M34 5G जो है चेक कर सकते हो अमेज़ोन पे। लिंक जो है नीचे यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है आपको मैं दे के रखूँगा, तो वहाँ से भी जो है आप इसे चेकआउट कर सकते हो। तो ये हमारा था Fisrt Impression Galaxy M34 5G का। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जो आप लाइक कर सकते हो, चैनल को नीचे सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।